हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Welcome है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस अपडेट में हम बात करने वाले हैं NCCS national centre for communication security की तरफ से निकलने वाली अपडेट के बारे में। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी निकली है हमारे फ्रेशर्स के लिए। यहाँ पे सैलरी का पैकेज मैं आपको बता दूं बहुत ही अच्छा यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो आगे इस वीडियो में हम बताएंगे कि यहाँ पे पोस्ट कितनी है, यहाँ पे आपकी वैकेंसी जो है वो क्या रहने वाली है। ओके, तो बेसिकली पोस्ट क्या रहेगी और इसमें वैकेंसी आपकी कितनी रहेगी, एजुकेशन क्वालिफिकेशंस और एज लिमिट का क्राइटेरिया यहाँ पे क्या फॉलो होने वाला है, सिलेक्शन किस बेसिस पे होगा और आपको यहाँ पे एक्चुअल में सैलरी आपको कितनी मिल जाएगी। लास्ट में आपको ये भी बताऊंगा कि इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, बीच में से स्किप मत करना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अपडेट है एनसीसीएस की तरफ से, जो कि एक department of telecommunications ministry of communications की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में आती है, जिसका एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे है एनसीसीएस, जो आपको शो हो जाएगा स्क्रीन पे भी, NCCS slash H Q slash four dash seven slash two thousand twenty two to twenty three slash two slash three four seven. Date of announcement है आपकी थर्टींथ मई टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर। अब यहाँ पे जो है वो कुछ कंडीशंस है और यहाँ पे जो एजुकेशन क्वालिफिकेशंस और एज लिमिट का क्राइटेरिया है वो मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले देख लेते हैं कि आपकी पोस्ट क्या रहेगी। तो आपकी पोस्ट जो है वो यहाँ पे रिसर्च एसोसिएट की रहेगी। ये रिसर्च एसोसिएट की एक स्कीम है जिसमें आपकी पोस्ट जो है वो रिसर्च एसोसिएट की रहने वाली है, जिसमें यहाँ पे अभी के लिए करंट आपको बताया गया है कि इसमें एट वैकेंसीज अवेलेबल है अप्लाई करने के लिए हमारे फ्रेशर्स जो Candidates हैं उनके लिए, जिसमें फ्रेशर्स भी एलिजिबल है और एक्सपीरियंस Candidates भी जो है यहाँ पे एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की। तो यहाँ पे अगर आपने बैचलर डिग्री की है electronics communication, telecommunication, information technology, computer electrical engineering में, तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन इसमें आपके मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। ओके, या फिर इसी के इक्विवेलेंट में आपके सीजीपीए जो है वो होने चाहिए। अच्छा, और इसमें डिजायरेबल क्वालिफिकेशंस भी है, उसके भी बारे में आगे बात करेंगे। अच्छा, आप अगर फोर्थ ईयर में हो यानी आप फाइनल ईयर स्टूडेंट हो तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। ये इसका जो है वो प्लस पॉइंट है। तो फ्रेशर्स जो हैं, जो यहाँ पे जिनका फाइनल ईयर है वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों डिजायरेबल क्वालिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पे आपका वैलिड गेट स्कोर है अगर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में या फिर कंप्यूटर साइंस या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी Subjects या फिर इसी के रिलेटेड डिसिप्लिन्स में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। सेकंड आपका डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है कि अगर आपने मास्टर या पोस्ट ग्रेजुएशन किया है आपका किसमें, इसी फील्ड में, ओके, या फिर इसके रिलेटेड डिसिप्लिन में, तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, लेकिन मिनिमम इसमें आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए।
थर्ड है इसमें कि इसी रिलेवेंट फील्ड्स में अगर आपने पीएचडी की है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आपका वर्क एक्सपीरियंस एक साल या उससे ज्यादा है रिलेवेंट फील्ड्स में तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने इंटर्नशिप की है छह महीने या उससे ज्यादा तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। तो ये सब क्या है, ये सब डिजायरेबल क्वालिफिकेशंस यहाँ पे आपको दे रखे हैं। अब दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे एज लिमिट की, तो अगर आपकी एज बिलो 28 इयर्स है फॉर ग्रेजुएट्स बी बीटेक और 30 इयर्स है for post graduates M Tech M S और 35 इयर्स है अगर आपका पीएचडी के लिए, ओके, अगर आपने पीएचडी की है तो as on date of notification, जो इसकी नोटिफिकेशन डेट है उस डेट तक तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो, आराम से अप्लाई कर सकते हो। चलिए बात करते हैं यहाँ पे सैलरी की। तो सैलरी की बात करें तो यहाँ पे आपको 75,000 पर मंथ सैलरी आपको मिल जाएगी। ओके, फिर इसमें एनुअल इंक्रीज होगा आपका 7500। अब आपका पीरियड ऑफ एंगेजमेंट यहाँ पे क्या रहने वाला है, तो पीरियड ऑफ एंगेजमेंट की बात करें तो यहाँ पे दो साल के लिए ये जॉब है। इसके बाद ये एक साल एक्सटेंड भी हो सकती है अगर आपकी यहाँ पे पोस्ट अच्छी रहती है तो। अब पोस्ट आप जैसे ही आपका यहाँ पे एंगेजमेंट पीरियड खत्म होता है तो आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा जो आपको जो है फ्यूचर में बहुत ही काम आने वाला है। तो दोस्तों सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर का टेबल आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। इसमें इंजीनियरिंग ग्रेजुएशन परसेंटेज है, इसके 40 मार्क्स रखे गए हैं। फिर पीएचडी डिग्री के यहाँ पे 10 मार्क्स रखे गए हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री के 5 मार्क्स, इंजीनियरिंग ग्रेजुएट इंस्टीट्यूट अगर आपकी रैंकिंग है उस रैंकिंग के हिसाब से यहाँ पे 5 मार्क्स, गेट स्कोर के लिए 15 मार्क्स और एक्सपीरियंस के और इंटर्नशिप के लिए यहाँ पे 5 मार्क्स, यानी सब टोटल स्कोर जो होता है इन सबको मिला के 80 मार्क्स का होता है। इसी के बाद 20 मार्क्स का यहाँ पे आपका इंटरव्यू जो है वो कंडक्ट किया जाएगा इनके एंड से। तो यहाँ पे टोटल 100 मार्क का ये जो है वो पूरा मैक्सिमम मार्क्स होंगे, इसमें से आपको यहाँ पे मार्क्स दिए जाएंगे। फिर आपको जो वो शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, फाइनल मेरिट लिस्ट यहाँ पे प्रिपेयर की जाएगी और आपका यहाँ पे डायरेक्ट सिलेक्शन हो जाएगा। तो इसमें Exam की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ये जो है वो प्लस पॉइंट है। अब यहाँ पे तो Exam की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन ऐसी बहुत सारी अपडेट्स निकलती है जिसमें मोस्टली जो है वो ऑलमोस्ट सभी में जो Exam से उसकी रिक्वायरमेंट रहती है। तो उसके लिए आप जो है वो All in One Notes में एनरोल कर सकते हो। ये आपको सभी तरह की Government Exams में जो है वो हेल्प करेगा। अब इसमें आपको जो मिल रहा था कंटेंट, जो पहले भी मिल रहा था वो तो मिलेगा ही, यानी ये जो आपको शो हो रहा है ये पूरा कंटेंट मिलेगा, लेकिन इसमें हमने अभी अपडेट किया है। अपडेट में आपको उसमें Current Affairs और 5000 GK Questions आपको इसमें मिल जाएंगे। तो इसकी लिंक जो है वो हमारे जो वीडियो है उसके डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, तो आप वहां से जाके एनरोल कर सकते हो, एक बार जरूर से चेकआउट कर लेना। तो दोस्तों अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो और अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको अपनी सीवी के साथ आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो सबमिट करना होगा। जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे आपको फिल करना है उसको सबमिट करके आपको सीवी के साथ, ओके, तो यहाँ पे एनसीसीएस को जो है वो यहाँ पे आपको फॉरवर्ड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे इसी के साथ आपके जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, एकेडमिक सर्टिफिकेट्स हैं, इनके साथ ये भी आपको जो है अटेस्ट करके जो है वो एक सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको यहाँ पे शेयर करनी होगी। अप्लाई करने की लास्ट डेट जो है वो 17 जून तक है, तो यहाँ तक आप जो है वो 17 जून तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों ये पूरा वीडियो जो था वो इसके रिगार्डिंग हमने जो है वो बनाया था। I hope कि आपको यहाँ पे सब कुछ चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो गई होंगी। अगर इसमें आप और डिटेल्स चाहते हो, इसमें फुल डिटेल्स आप अगर आप चाहते हो तो इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैं हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है वो इसकी लिंक ऐड कर दूंगा, वहां से जाके आप फुल डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना जो इसके लिए एलिजिबल है। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर से कर देना। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।